नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका TNP News में। संसद और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं को 33 प्रतिशत आरक्षण देने वाला नारी शक्ति वंदन विधेयक बिल पास हो चुका है और पिछले कई दिनों से इस बिल को लेकर राजनीतिक चर्चाएं भी तेज थीं। आज हम आपको बताएंगे कि आखिर महिला आरक्षण बिल, नारी शक्ति वंदन बिल आखिर है क्या। आसान भाषा में हम TNP News के दर्शकों को ये बताना चाह रहे हैं कि ये बिल जो एक गांव कस्बे में बैठा हुआ एक इंसान है, एक महिला है, वो भी इस बिल को आसान भाषा में अब समझ पाएगी। तो हम आपको बताते हैं कि ये बिल की शुरुआत कहां से हुई। साल था उन्नीस सौ छियानवे, देवगौड़ा की सरकार थी, उस सरकार में इस बिल को लाया गया था, लेकिन तब भी ये बिल प्रभाव में नहीं आ पाया, ना ही लोकसभा में पास हुआ था, ना ही राज्यसभा में पास हुआ। फिर साल 2010 में यूपीए की गवर्नमेंट में ये बिल राज्यसभा में पास हुआ, लेकिन लोकसभा में अटक गया और किसी भी प्रभाव में ये बिल नहीं आ पाया। अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार में इस बिल को पहले लोकसभा में मंजूरी मिली, फिर राज्यसभा में मंजूरी मिली, अब ये बिल पास हो गया है। अब इस बिल को परिसीमन के बाद प्रभाव में लाया जाएगा। ये बिल परिसीमन के बाद लागू होगा। पहले जनगणना होगी, जनगणना 2026 तक चलेगी, उसके बाद परिसीमन की प्रक्रिया लागू होगी। फिर ये बिल परिसीमन की प्रक्रिया जब पूरी हो जाएगी, फिर ये बिल प्रभाव में आएगा। तो लगातार भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री मोदी महिलाओं के उत्थान के विकास के लिए लगातार काम तो कर रहे हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री मोदी की बहुत सारी योजनाएं जो हैं वो महिलाओं के उत्थान और विकास के लिए हैं, जो कि इस राजनीतिक परिदृश्य में एक <clears throat> बूस्टर डोज का काम करेगी। आपको बताता हूं कि इसके अलावा भी भारतीय जनता पार्टी महिलाओं के उत्थान के लिए कितना काम कर रही है। जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और 9 करोड़ 6 लाख महिलाओं को उज्ज्वला योजना, 27 करोड़ जनधन खाते खोलना, इसके अलावा महिला उद्यमियों को 27 करोड़ मुद्रा लोन और उसमें जो है वो एक मिशन पोषण भी शामिल है। तो बहुत सारी योजनाओं पे भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार महिलाओं के विकास के लिए, उत्थान के लिए काम कर रहे हैं। और अब नारी शक्ति वंदन बिल से महिलाओं की भागीदारी भारतीय राजनीति में एक नया इतिहास रचेगी। तो देखते रहिए TNP News, खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।